हमेशा उसको मारता था पीड़ता था गाली देता था और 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 सोनु कुमार हमेसा बोलता था कि तुमको व्भवाद कर देंगे तो मेरी दीदी जो थी वो बोलती थी में आपके साथ नहीं रह पाँगे आप मेरे ऐसे करते हैं तो सुनुकुमार हमेशा उसको बोलता है तो मारे परिवार को ब्रवाद कर देंगे चलो तुम मेरे साथ जब दस्ती लेकर चलेंगे तो जोटा पगरेकर लेकर जाएंगे तो मेरी बहान बोलती है कि भाई मेरे साथ ऐसे सोता है तो कोई भी भाई अपनी बहान को मरने नहीं दे सकता है और जैसा कि मैंने किया बोला मैंने बहाण को कि भाइबान मत जो तुम तुम रहो हैं आपकोई दिक्कत नहीं है हम समझाएंगे उने बड़ उसको हम सब समझाने कुछ इसके पर उसने क्या-क्या गर उसके उसके सब को गोली मार दिया आप बताए कि कल्यूग भी खत्म हो चुका है अपनी बहान को रख्चा करना गुणा है अभी मेरा भाई जो तरह पो रहा है आइस्यूम भरती है बैचारा एक मच्चर किया किसी चीज़ को नहीं मारता है ना माज मसली खाता है वो बैचारा इतना तरह पर उसका क्या गुणा ऐसे इन्सान को किस तरह का दुनिया है कि मेरी बातों को कोई नहीं सुन रहा है जो भी कुछ भाई लोग है कि मेरे पास हमको लगा नहीं रहा है कि क्या हो पाएगा मेरे मैं छोटा हूं घर का मेरे पर इतने बड़े बार दिरिशन आ चुके मुझे समझ नहीं आ रहा है क्या करें अब आफी सम्माली के आप सब इस सीज को आगे बढ़ा हो मुझे काफी जरुवत है लगा मैं पूरा टॉचर हो चुका हूं कि मैं मेरा कोई गलती नहीं हमारे परिपार का फिर भी इतना बड़ा मुझे सजाल दिया गया है तो आप सब कुस देखो समझो और आगे फैसला लो आगे क्या हो सकता है क्यों कि मैं चार दिन से यहां सर्वाइब कर रहा हूं खाना वेगरा जो फल वेगरा खाकर सर्वाइब कर रहा हूं क्योंकि जो भी घर में जिसका घटना होता है जो पापा को अंतिम सस्क्रा देता है वो सब खाना नहीं खा सकता है नमक वेगरा तो मैं भूखे पेट और नौर्माल खाना खाके यहां सर्वाइब कर रहा हूं भाई का एल्प कर रहा हूं बाकि आप सब देखो और इसको अभाई हूं इसलिए मैं हमेशा अपनी भाण का रक्षा करूँगा और हरे एक भाई को अपने भाण का रक्षा करना जाया है मैंने भी किया मैंने अपना कर्तब नहीं भाया और मेरा हम लोग का कोई गुना नहींगा इस आप सब देखो और इस जिच को आगे बढ़ा पता झाल